आप गुरू जी को तो लंबे अर्से से जानते भी बाबा नसा के खिलाफ थे अंदोलन चलाया है लेकिन आ रहा है कि सरकार अपने हाथ में सराब का कारोबार लेने के लिए प्रामर्सी नुक किया है आज आप लोगों ने हरी जंडी भी दे दी अपने हैं पहले पढ़ करके बोलिये ता मुस्मार्साइब राजस की बढ़ात्री का एंगल है बस हम सलाओ ले रहे हैं कि सलाकार ने करे हैं कैसे आगे बचा हैं कुछ तो नहीं कर रहे हैं आप पढ़ दीजी जेने उसको कितना खर्च कर रहे हैं क्या जी पचास लाग से एक खर्चा करेंगा तो रूपई आवेगा बात समझे ना पहले आप पढ़ लिए तब पुछिए सर उसमें यह है कि सरकार राजस्व की बढ़ोत्री कैसे कर सकती है उसके लिए राइस हमारी करें मतलब यह कहना चाहते कि सराप ज्यादा तर्भी के जहारखन में वह सरकार चा बढ़ तो यहां यहां परलेल में विक्राखन में रहा है जिससे आपको रेवन्यू उने मिल रहा है उसको पकड़िए यहां पकड़िए आपका रिवन्यू बढ़ जागा ऐसा भी होता है ना पूरा आप समझ यह बात मेरा बस एक सिंपल सा सवाल है आपका जब आन्दोलन कि ये नसा के खिलाफ तो क्या गडबंधन सरकार ने चाहिए ऐसा है सराब बंदी इस राज में अभी संभों नहीं है बिहार ने किया बिहार में क्या हो रहे हैं आप अख़वार में पढ़ेंगे दू लाक लोग जेल में थे एक समय दो लाक दो लाक जेल में तो इसे करते जा हुआ आप हम कहेंगे खिलाफ तो नहीं बोलेंगे बिहार सरकार के हम नहीं बोलना चाहिए लेकिन यह है उसका नतीजा क्या हुआ आप इसको नतीजा पर जाए सराबंदी की वज़ह से कौन जेल में हैं बिहार के लोगे हिना है भोटरेल ले गुनाव का है कि दूसरा कोई है जाने वाद का मामला घट रहा आप चाहते अब स्कूल कॉलेजे इसको चोट लगी जागा एक दूस के बाद है पुब्लिक के डिमांड है हम लोग आज चर्चा भी किये अनप तरेक जंग से किने उसी जगार लोग खोला पहले भी खोल दिया था इसको तुसरे राजियों में हमारे यहां भी तो बिचार होना चाहिए तो एक दूस के बाद करेंगे गंतंत्र न्यूस की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधा नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को ओन करें